नमस्कार दोस्तों, RAWAL SIR STUDY में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज अपन बात करने वाले हैं Rajasthan high court LDC भर्ती को लेकर। जी हाँ दोस्तों, Rajasthan high court LDC की भर्ती आ चुकी है और इसके फॉर्म एक तारीख से स्टार्ट हो जाएंगे, एक अक्टूबर से स्टार्ट होंगे और एक नवंबर तक इसके फॉर्म चलेंगे। तो काफ़ी बच्चों के कमेंट भी व्हाट्सअप के माध्यम से आ रहे थे, व्हाट्सअप के माध्यम से कि सर राजस्थान हाईकोर्ट की जो एलडीसी की वैकेंसी है उसमें हमें कौन-कौन सी बुक पढ़नी होगी जिससे हमारा सिलेक्शन हो सके। दोस्तों आज मैं टाइपिंग की बात नहीं करूंगा, मैं केवल और केवल पेपर की बात करूंगा, पेपर वन, जिसमें आपके तीन सब्जेक्ट दे रखे हैं, मैं उन तीन सब्जेक्ट की बात करूंगा दोस्तों। किसकी बात करूंगा? तीन सब्जेक्ट। दोस्तों तीन सब्जेक्ट, इसमें एक नंबर पर हिंदी है, दो नंबर पर आपकी अंग्रेजी है और तीन नंबर पर जीके और उसमें करंट जीके, यानी जीके में तो राजस्थान जीके होगा और करंट जीके, करंट जीके में अपने राजस्थान का, भारत का और विश्व का। ठीक है दोस्तों, अब देखिए दोस्तों, अपन बात करने वाले हैं कि Rajasthan high court LDC में अच्छे नंबर लाने के लिए, Rajasthan high court LDC में अच्छे नंबर लाने के लिए हमें कौन-कौन सी बुकें पढ़नी होगी जिससे हमारा सिलेक्शन अच्छी तरह से हो जाए दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले अपन बात करने वाले हैं हिंदी को लेकर। दोस्तों हिंदी को लेकर, हिंदी में दोस्तों इसमें हिंदी के आपके टोटल पचास क्वेश्चन आएंगे, मैं पूरा डिटेल से बता देता हूं। हिंदी के टोटल पचास क्वेश्चन हैं, प्रत्येक क्वेश्चन दो नंबर का होगा, तो कुल मिला के मैं कह सकता हूं कि हिंदी में टोटल क्वेश्चन कितने दोस्तों, टोटल सौ क्वेश्चन है। अब देखो सौ क्वेश्चन को आपको सौ क्वेश्चन प्राप्त करने के लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताब आपको देखनी होगी। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की आपको क्या देखनी होगी दोस्तों, किताब देखनी होगी। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताब आती है नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक की। अगर आपकी हिंदी कमजोर है तो आप नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक की माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताब देख सकते हो, आपका बेस मजबूत हो जाएगा। जो ही आपका बेस मजबूत हो जाए उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे मान लो आपने माध्यमिक शिक्षा बोर्ड पढ़ ली, अब माध्यमिक शिक्षा बोर्ड पढ़ने के बाद में राघव प्रकाश जी की किताब आती है हिंदी में, राघव प्रकाश जी की आती है, राघव प्रकाश जी की किताब आप पढ़ सकते हो, क्योंकि आप सभी परिचित हो राघव प्रकाश जी से, क्योंकि हिंदी में राघव प्रकाश जी का बहुत अच्छा नाम है। तो सबसे पहले आपकी हिंदी कमजोर है तो सबसे पहले आप क्या करोगे, नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक की, यानी नौवीं क्लास से लेकर बारहवीं क्लास तक की एक आती है माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताब, बहुत ही अच्छा और सरल भाषा में समझाया, आप उसे पढ़ना। और वो पढ़ने के बाद आप राघव प्रकाश जी को फॉलो कर सकते हो। राघव प्रकाश जी की क्लासें भी चल रही है और राघव प्रकाश जी की आप किताब देख सकते हो। आ, अगर आप राघव प्रकाश जी को और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड दोनों को आप अच्छी तरह से देखोगे तो मेरे हिसाब से पचास क्वेश्चन है इंटू दो, यानी एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा, यानी कि आप सौ नंबर प्राप्त कर सकते हो अगर दोनों किताबों को आप अच्छी तरह से पढ़ो तो। ठीक है दोस्तों, अब नंबर दो की बात करते हैं। दोस्तों नंबर दो में आती है आपकी अंग्रेजी। ठीक है, हिंदी हो गई, अब बात करते हैं अंग्रेजी की। दोस्तों अंग्रेजी में मैं केवल एक ही किताब बताऊंगा, प्रोफेसर B K Rastogi, professor B K Rastogi, B K Rastogi और नीतू रस्तोगी। ठीक है दोस्तों, अंग्रेजी में आपको कौन सी किताब खरीदनी है? बी के रस्तोगी और नीतू रस्तोगी। ये आती है दोस्तों सुगम के नाम से। अंग्रेजी की जो बी के रस्तोगी और नीतू रस्तोगी जी की जो किताब है वो आती है सुगम के नाम से, यानी च्यवन प्रकाशन, सुगम प्रकाशन के नाम से। ठीक है दोस्तों, तो हिंदी हो गई, अंग्रेजी हो गई। इसमें भी आप अच्छी तरह से इसको आप पढ़ोगे तो पचास इंटू दो यानी कि सौ नंबर आप प्राप्त कर सकते हो, क्योंकि राजस्थान में बी के रस्तोगी का नाम अंग्रेजी में अच्छा चलता है। ठीक है दोस्तों, फिर आपकी जो मर्जी आप खरीदना चाहो खरीद सकते हो। ठीक है, लेकिन मैं मेरे अनुभव से बता रहा हूँ कि आप इन किताबों को पढ़ोगे तो आपको अच्छे नंबर प्राप्त हो सकते हैं। ठीक है, चलो कोई बात नहीं, दो अपनी भाषा कंप्लीट हो गई, हिंदी हो गई, अंग्रेजी हो गई, यानी कि पचास पचास क्वेश्चन यानी कि सौ क्वेश्चन हो गए और दो सौ नंबर का मामला आपके सेट हो गया। अब बात करते हैं अपन जीके में। ज़्यादातर कमेंट आता कि जीके में क्या क्या आएगा। देखो जीके में बात है केवल राजस्थान जीके की। ठीक है, जीके में बात करते हैं सबसे पहले राजस्थान जीके की। राजस्थान जीके, राजस्थान जीके में क्या क्या आएगा दोस्तों? राजस्थान जीके में आएगा सबसे पहले भूगोल, यानी कि राजस्थान का भूगोल और आर्थिक स्थिति, यानी इकोनॉमिक्स भी, यानी भूगोल और इकोनॉमिक्स दोनों आएंगे, वो भूगोल के अंतर्गत शामिल हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो आप अपन इसको सामान्य भाषा में भूगोल ही बोलते हैं और इकोनॉमिक्स है जो इसमें अपना आप जुड़ के आ जाएगा। ठीक है, भूगोल हो गई एक नंबर पर, और नंबर दो पर आपके इसमें आएगा राजस्थान का इतिहास, यानी राजस्थान का भूगोल, राजस्थान का इतिहास, और नंबर तीन आता है राजस्थान की कला संस्कृति, राजस्थान की कला संस्कृति, राजस्थान की कला संस्कृति, राजस्थान की कला संस्कृति। ठीक है दोस्तों, अब हिंदी और अंग्रेजी हो गई। अब आपको जीके में क्या क्या पढ़ना होगा? राजस्थान का भूगोल पढ़ना होगा, ये भूगोल हो गया, राजस्थान का भूगोल हो गया, प्लस राजस्थान का इतिहास हो गया और राजस्थान की कला संस्कृति। अब देखो, अगर आपको राजस्थान का भूगोल, इतिहास और कला संस्कृति, क्योंकि सिलेबस में दे रखा है, तीनों पार्ट आपके आएंगे राजस्थान के, टोटल पचास क्वेश्चन है, उसमें राजस्थान जीके प्लस करंट जीके। पहले अपन राजस्थान जीके की बात करते हैं। ठीक है दोस्तों, देखो इसमें कौन कौन सी बुक पढ़नी। अगर आप राजस्थान जीके में लक्ष्य पढ़ना चाहो तो आप लक्ष्य पढ़ सकते हो, लेकिन मेरे हिसाब से एक संकल्प नाम से किताबें आती है, लक्ष्य की पढ़ सकते हो आप। इसके अलावा संकल्प नाम से किताबें आएगी, अच्छी किताबें हैं, ठीक है, लाइन टू लाइन है, बिना फालतू इसमें कोई चीज़ें नहीं होगी। संकल्प की भूगोल की भी आएगी, संकल्प नाम से राजस्थान का भूगोल, राजस्थान का इतिहास और राजस्थान की कला संस्कृति, यानी तीनों का अलग अलग पार्ट आते हैं। अगर आपको अच्छी तैयारी करनी है, अच्छे नंबर लाने हैं, तो संकल्प के तीनों भाग को आप पढ़ना। संकल्प का राजस्थान का भूगोल और अर्थव्यवस्था, राजस्थान का इतिहास और राजस्थान की कला संस्कृति, आप इसको भी पढ़ सकते हो। और बाकी लक्ष्य का नाम तो आपको पता चलता है, राजस्थान जीके में अच्छा खासा नाम चलता है। लेकिन संकल्प की ये तीनों किताबें आप अलग अलग मतलब खरीद के पढ़ोगे तो शॉर्ट एंड स्वीट पढ़ सकते हो। यानी कि लक्ष्य में क्या कि मैटर बहुत ज़्यादा दे रखा है और इतना मैटर न तो आप पढ़ सकते हो पूरा और न ही मतलब कोई सार वाली बात होगी। आपको शॉर्ट एंड स्वीट अच्छे नंबर लाने हैं, क्योंकि आपको तीनों सब्जेक्ट को पढ़ना, हिंदी, अंग्रेजी, केवल ये तो है नहीं कि जीके से काम चल जाएगा, सारे सब्जेक्ट आपको पढ़ने पड़ेंगे। तो ये देख लेना आपकी मर्जी जो। इसके अलावा पेनोरमा की भी अच्छी आती है, पेनोरमा भी पढ़ सकते हो आप, पेनोरमा नाम से पेनोरमा की भी आती है, पेनोरमा को पढ़ सकते हो, ठीक है। तो कोई ज़्यादा हार्ड जीके नहीं आएगा इसमें, ये आपके एलडीसी का है जीके, तो आपको जैसे संकल्प की पढ़ोगे तो या लक्ष्य की पढ़ोगे तो भी आ, काम चल जाएगा आपके, ठीक है। संकल्प का तीनों पार्ट आता है। अब बात करते हैं अपन करंट जीके। करंट जीके में आपको पढ़नी है मूमल, ठीक है दोस्तों। करंट जीके में कौन सी आती है? मूमल की आती है। अब देखो करंट जीके में कौन कौन सा टॉपिक शामिल है आपके। केवल यहाँ पर करंट अफेयर्स दे रखा, तो करंट अफेयर्स अपने राजस्थान का होगा, अपने भारत का होगा और विश्व का होगा, तीनों होगा, ठीक है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि ये बात आपके समझ में आएगी। तो जैसे कि हिंदी के पचास, पचास अंग्रेजी के, पचास जीके के, कुल मिला के बात हो रही है यहाँ पर तीन सौ नंबर की। कितने नंबरों की? तीन सौ नंबर की। यानी कि जो मैं आपको किताबें बता रहा हूँ, मैं मेरे अनुभव से बता रहा हूँ, आपको जो अच्छी लगे वो आप पढ़ सकते हो। इन किताबों को पढ़कर आप अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हैं। ये तीन सौ नंबर तो हो गए आपके रिटर्न टेस्ट, ठीक है, इस टेस्ट के हो गए, यानी कि आपका पेपर होगा उसके तीन सौ नंबर है और सौ नंबर होगा आपके कंप्यूटर दक्षता का, ठीक है दोस्तों। तीन सौ तो हो गया आपके टेस्ट के यानी पेपर के, और सौ नंबर का हो गया आपके, आपके कंप्यूटर दक्षता, ठीक है। कुल मिला के चार सौ नंबर का मैटर होगा। अब आप कंप्यूटर दक्षता के बारे में मुझे ज़्यादा नॉलेज नहीं है, ठीक है, मैं आपको केवल और केवल किताबों के बारे में बता सकता हूँ, ठीक है दोस्तों। लेकिन इतना ज़रूर पता कि कंप्यूटर दक्षता है जो आपके सौ नंबर का होगा, ठीक है दोस्तों। अगर जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन को प्रेस करना, और जो भी कोई डाउट है आपके, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। आपके डाउट का आंसर देने का मैं हर संभव प्रयास करूंगा। नमस्कार, जय श्री राम।